अब तक चलेगा अभी तो मुझे नहीं पता ये डिसाइड तो हमित्षाजी करेंगे कि वो कब तक हमको सडकों पर रखेंगे हम डरने वाले नहीं हम हटने वाले नहीं हम यहीं रहेंगे अमिश्या जी ने कहा था कि हम इस पर एक इंच भी पीछे नहीं अटेंगे आप क्या कहें वो एक इंच ना हाटें हम एक एक सूत करके उनको हटाते रहेंगे और जब उन्हें पता चलेगा तो वो कई मीटर पीछे हो चुके होंगे मुखमंतरी ने जैसे एक बार कही कि पूश तो कंबल में सो रहे हैं और तो अपने बच्चों को चराहे पर बिठा दिया है तो आप क्या कहीं इस पर मैं क्या बोलूँगी जो लोग अपनी मा बेनों को सौ सौ साल की उमर की माओं को नोड़ बंदी में लाइन में लगा सकते हैं वो दूसरे की मा बेनों की इज़त क्या करेंगे अगर मुखमंतरी जी की आँकों पे पट्टी नहीं बंदी है तो वो देखें कि हमारे मर्द हमारे बेटे हमारे भाई शाना बशाना अपना सारा कारोबार छोड़ करके अपनी बेन बेटियों की हिफाज़त में यहां दिन रात लगे हुए है और आप की शराफत यह है कि जिन बेटियों की आप तरफदारी करते हैं उन्नाओं के अंदर एक रेप पीडिता के पूरे खांदान को मरवा दिया एक सैंगर को बचाने के लिए आप लेंगिक बातें करते हैं आप औरतों के फेवर में बातें करते हैं कल तक आपको मुसल्मान बेनों पर बड़ी दया आती थी आज मुसल्मान औरतों को आप रोड पे ले आएं, मुसल्मान मर्दों को आप गोली का निशाना बना रहे हैं और जब औरतें अपने मर्दों को अपनी गोदों को अपनी मांग को बचाने के लिए आई हैं तो आप उस पर टिपड़ी कर रहे हैं, काश आप भी किसी औरत के मर्द होतें, किसी बेटी के माप होतें, किसी माँ के बेटे होतें, तो आपको पता चलता है कि परिवार क्या होता है। बलकि मैं तो कहती हूँ कि मुझे सरदार भगल सिंग की तरह इसी चौराहे पर फांसी लटका दिया जाए, लेकिन ये इनकिलाब खतम नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा.